Hello friends, welcome to Ivaan's World. So बंद गोभी मटर की सूखी सब्ज़ी देख सकते हैं कितनी लजीज सी सब्ज़ी हमारी बनी है। तो चलिए इसकी रेसिपी शेयर करते हैं और इसे हमने प्रेशर कुकर में बनाया है। और देख सकते हैं इसके लिए हमने बंद एक बंद गोभी लिया है उस और हरे मटर, गाजर, प्याज एक, एक दो हरी मिर्ची, एक टमाटर और थोड़े से लहसुन की कलियाँ उसे छील ली हूँ। और इन सबको अच्छे से कट करके धुल लेंगे। और बंद गोभी को हमने रफली चॉप्ड किया है, बस हल्का सा चॉप्ड कर ले मोटे मोटे। अब हम इंडक्शन पे कुकर चढ़ाएंगे, कुकर अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे और उसके बाद हम पचफोरन डालेंगे। सो इसमें आप थोड़े से सरसों डालें और इस पचफोरन में मेथी, सौंफ, जीरा, सरसों, राई ये सब मिक्स होते हैं। और बंद गोभी की सब्ज़ी में अगर आप इस तरह का फोरन डालेंगे तो सब्ज़ी बहुत ही डिलीशियस बनती है और सबको बहुत ही पसंद आएगी। सो एक ट्रिक तो ये है। और अभी एक मैं सीक्रेट मसाला आगे बताऊंगी, उस मसाले को डालकर आप पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाएंगे तो बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे, इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। सो पचफोरन हमारे थोड़े फ्राई हो चुके हैं तो हम उसमें दो हरी मिर्ची जो हमने कट करके रखी थी वो डालूंगी और लहसुन की कलियाँ। और उसके बाद हम बारी बारी से सारी सब्जियों को डालेंगे। उसके बाद हम प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद हम गाजर डालेंगे। सो गाजर डालने के बाद हम हरे मटर डालेंगे। और ये अभी ठंड का सीज़न है तो बंद गोभी, मटर, गाजर ये सब आ रही हैं सीजनल सब्जियां। इसे आप इस तरीके से बनाएं प्रेशर कुकर में, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है फ्रेंड्स। सो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है आप ज़रूर बताइएगा। सारी सब्जियों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक और इसे करेंगे मिक्स। इस तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें बंद गोभी जो हमने कट करके धो करके रखा था वो डाल दूँगी। सारी बंद गोभी हम धीरे धीरे डाल देंगे प्रेशर कुकर में। डालने के बाद अब लास्ट में हम टमाटर डालेंगे। एक टमाटर था हमारा, उसे हमने कट करके रखा था। और थोड़े से मिक्स करने के बाद हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे और एक सीटी आने तक वेट करेंगे। एक सीटी आने के बाद हमें इंडक्शन ऑफ कर देना है और सीटी निकलने का वेट करना है। सो एक सीटी आ जाए उसके बाद हम गैस है तो गैस बंद कर दें, इंडक्शन है तो इंडक्शन बंद कर दें। हम ये रेसिपी इंडक्शन पे बना रहे हैं और अभी तक हमने फ्लेम हाई फ्लेम पे ही सारी सब्जियों को भूना था। सीटी आ चुकी है। अब कुकर को हम होने देंगे ठंडा। कुकर हमारा ठंडा हो चुका है, देख सकते हैं सीटी निकल चुकी है। अब हम खोलेंगे। अब हम इसमें मसाले सारे डालेंगे। तो देख सकते हैं बंद गोभी ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। इसमें हम सारे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, और इसमें एक सीक्रेट मसाला है, वो पास्ता मसाला है। आप कभी बंद गोभी की सब्ज़ी में पास्ता मसाला डाल कर देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बन, बनती है। सो अब हम एक चम्मच के करीब पास्ता मसाला डालेंगे और इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। और यहाँ फिर इंडक्शन हमने ऑन कर दिया है, फ्लेम हाई रखा है। और देख सकते हैं पानी हमने बिल्कुल भी यूज नहीं किया था, ये पानी बंद गोभी ने ही रिलीज किया है और उसी पानी में हमारी सब्ज़ी और पकेगी अभी। सो पाँच मिनट तक हम मसालों को अच्छे से इसमें पकने देंगे और पानी भी हमारी सूख जाएगी। ये सब्ज़ी बहुत ही सूखी सूखी बनेगी। सो हमने ढक्कन लगा दिया था, ऊपर से रख दिया था। अब ढक्कन हटाएंगे, पाँच मिनट हो चुकी है और सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। और देख सकते हैं देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत ही अच्छी बंद गोभी की सब्ज़ी इस तरह से आप प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो लगती है। और गाजर और मटर जो हमने डाला था उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और पास्ता मसाला से तो क्या करने, उससे बच्चों को बहुत ही पसंद आती है सब्ज़ी। जो बच्चे नहीं भी खाते हैं वो भी बंद गोभी की सब्ज़ी खाना शुरू कर देंगे। सो इस तरह से सब्ज़ी हमारी रेडी है। अब हम इंडक्शन करेंगे ऑफ और देख सकते हैं कितनी टेस्टी देखने अच्छी सब्ज़ी हमारी रेडी हुई है। इसे हमने ब्रेकफास्ट में बनाया था। और आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती है आप ज़रूर बताइएगा। और इसे हमने पूड़ियों के साथ सर्व किया था बंद गोभी मटर की सब्ज़ी को। Thanks for watching friend, मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।